हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये ट्वेंटी दिसंबर से लेकर 26 दिसंबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं nine of cups reverse and fulfilment of wishes. और देखिए ये दोनों ही एक ही कार्ड्स हैं डिफरेंट डेक से, और दोनों ही कहीं किसी विश, किसी डिज़ायर के ट्रू होने की बात करते हैं, एक हैप्पी एनर्जीज़ की बात करते हैं, एक सेटिस्फेक्शन, एक जॉय की बात करते हैं। कहीं अगेन मैं कहूँगी कि किसी चीज़ को सेलिब्रेट करने की भी बात करते हैं। और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि देखिए यहाँ पे नाइन ऑफ कप्स का कार्ड रिवर्स है, तो हो सकता है कि एक हैप्पीनेस, एक जॉय है, लेकिन साथ ही साथ किसी चीज़ को लेकर किसी लेवल पे एक मिसिंग फीलिंग भी है। और देखिए ब्रॉडली स्पीकिंग अगर हम देखें तो कोई विश, कोई डिज़ायर या तो आपकी पूरी हो रही है या फिर आपको इस वीक लग रहा है कि अब ये ख्वाब, अब ये विश आपकी पूरी हो जाएगी, या फिर किसी विश, किसी डिज़ायर को पूरा करने के लिए आप एफर्ट और मेहनत कर रहे हैं। और देखिए अगेन जो भी हो, आप काफ़ी खुश, काफ़ी हैप्पी रहते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं knight of swords reverse and temptation. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन स्पेसिफिकली अपने पर्सनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर एक प्रेशर, एक टेंशन इस वीक आप महसूस कर सकते हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए डिफरेंट पर्सनल लाइफ के एरियाज हो सकते हैं और डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। लेकिन देखिए जब भी भी टेम्पटेशन का कार्ड आता है, हम यही कहते हैं कि शायद किसी चीज़ को लेकर आप बहुत ऑब्सेसिव हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा पॉजेसिव हो रहे हैं। और यहाँ पे देखिए ये ऑब्सेसिव, ये पॉजेसिव एनर्जी सबके लिए डिफ़र कर सकती हैं। कुछ लोगों के लिए कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई गोल, कोई विश हो सकती है जिसको लेकर आपको लग रहा है कि भाई आपको चाहिए ही चाहिए, आप कोई कॉम्प्रोमाइज़, कोई एडजस्टमेंट नहीं करना चाह रहे हैं, आप अपने ही तरीके से, अपने ही हिसाब से लोगों को या फिर चीज़ों को मन ही मन चाहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए टेम्पटेशन के ऊपर यहाँ पे नाइट ऑफ सोर्ड्स का भी कार्ड है और ये कार्ड रिवर्स है, तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि मूवमेंट शिफ्ट को लेकर भी एक टेंशन, एक प्रेशर आप महसूस कर रहे हैं। और यहाँ पे भी देखिए ये मूवमेंट, ये शिफ्ट सबके लिए डिफ़र कर सकती है। कुछ लोगों के लिए लिटरली ट्रैवल हो सकती है और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इन जनरल ही आप बहुत स्पीड से आगे बढ़ना चाह रहे हैं, आप you know एक क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं और नहीं ला पा रहे हैं, और इस वजह से भी अगेन मैं कहूँगी कि आप थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं। और देखिए आप लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, आप माइंड से भी चीज़ों को डील करते हुए इस वीक दिख रहे हैं। एंड देखिए गाइडेंस से आप लोगों के लिए ड्रम का कार्ड है और ये कार्ड कहता है ड्रीम एंड जर्नी। तो देखिए जो आपके प्रोफेशनल और पर्सनल फ्रंट के लिए कार्ड्स थे उन्हीं का ही कहीं एक समअप ये गाइडेंस का कार्ड दे रहा है। ड्रीम कहीं नाइन ऑफ कप्स की एनर्जीज़ को रिप्रेजेंट करता है और जर्नी कहीं नाइट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जीज़ को रिप्रेजेंट करता है। और देखिए नटशल में ये कार्ड कहता है कि जो भी आप अपनी लाइफ के लिए चाहते हैं, चाहे वो आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो या पर्सनल फ्रंट हो, उसी से ही रिलेटेड आप ख्वाब देखें, उसी से ही रिलेटेड आप एक विजन क्रिएट करें और फिर एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक मेजर्स भी उसको रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए करें। क्योंकि देखिए ये टाइम पीरियड बहुत ही फेवरेबल है आपकी विशेज़, आपके डिज़ायर्स का रियलिटी में मैनिफेस्ट होने के लिए। और देखिए यहाँ पे nine of cups and fulfilment of wishes के कार्ड्स भी कहीं इन्हीं एनर्जीज़ की बात करते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी लियोस की इस वीक को आप बहुत ही पॉजिटिवली यूटिलाइज़ करें और जो आप चाहते हैं आप उस पर फोकस करें और उसी डायरेक्शन में आप एक्शन इनिशिएटिव्स भी लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है और इसके हिसाब से indigo blue, navy blue colours इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।